तो दोस्तों ये नजारा है इस वक्त कैंडी का जहां पर कि सुभा से बारिश हो रही है जोरदार और मुसलाधार बारिश यहां पर हो रही है यह पस्वीरे में आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ यहां पर कैंडी की ये तस्वीरे है जोरदार बारिश यहाँ पर हो रही है और वैदर फोरकाव से कहता कि कल भी बारिश हो सकती है तो कल भारत और शिलंका के बीच तीसरा T20 मुकाबला खेला जाएगा तीसरे T20 मुकाबले को जीत कर भारत 30 से सिरीज को अपने कबजे में करना चाहेगा क्लीन स्वीप करना चाहेगा शिलंका का लेकिन बारिश उसमें सबसे बड़ा रोड़ा है यानि कि जो रेन है वो विलिन बन सकती है और यह आप देख सकते किती तेज यहाँ पर बारिश हो रही है और यह बारिश सिर्फ कैंडी में नहीं हो रही है बलकि कोलंबो में भी हो रही है इसकी वज़े से जो प्रैक्टिस सेशन था वंडे के खिलाडियों का जिसमें रोई शर्मा, श्रेस अईयर, कुल्डी प्यादव, केल राहूल सामिल पे उनका भी जो प्रैक्टिस सेशन था वो कैंसल कर दिया गया यह आप देख सकते हैं और यह बारिश दिन भरते हो रही है, आई यह कि कभी बारिश थोड़ा कम हो रही है, जादा हो रही है, लेकिन कंटिनिटी में बारिश हो रही है, यह आप देख सकते हैं यहापर, कितनी तेज इस वक्त बारिश हो रही है, अब दोतरों, तीसरा T20 इस इसको जीट चुका है लेकिन अगर ऐसे ही बारिश होती रही और मैच नहीं खेला गया तो फिर उन खेलाड़ियों के लिए मुश्किल हो जाएगा एक चीज और भी है शुम्मन गिल पर सबकी नजरे ठीकी हुई है कि उनका जो नेक स्पास में यानि की गर्दन की जो जक्रण लिया जाएगा कि क्या शुम्मन गिल को तीसरे T20 में खिलाना है या फिर संजू सैमसंग को एक और चांस मिलेगा क्योंकि आप जैसा जानते हैं कि संजू सैमसंग जो है उनको एक ही मैच मिला और उसमें वो खाता भी नहीं खोल पाए शुमन गिल की जगे उनको चांस लिय इंटरनेशनल स्टेडियम मौझूद है और बारिश की हालत आप देख रहे हैं कितनी जबर्दस कितनी तेज बारिश आपर हो रही है आवाज भी आप सुन पा रहे होंगे यह देखिए और यह भी बताया जा रहा है कि वंडे सीरीज को भी बारिश जो है वो प्रभावित क हो सकती है और ऐसे में जो वंडे गेम से उनके ओपर दिक्कत आ सकती है क्योंकि 50-50 ओवर का गेम कराना और बारिश अगर होती रहेगी तो वह आसाल नहीं रहेगा आयो जकों के लिए भी शेलंका क्रिकेट बोर्ड के लिए भी तो यह तस्वीरे में आपको दिखा रहा हू यह आप देख सकते हैं बारिश का क्या आला में इस वक्त केंडी में यह देखे आप और ऐसे में तीसरे टी-20 के उपर बारिश का साया मंडरा रहा है बारिश अगर होती है सोरदार होती है और मैच नहीं हो पाता है तो फिर आप जानते हैं भारत तो सिरीज जीती चुका है अब कुछ खिलाडी जिनको और चांस दिया जा सकता था शायद उनको चांस ना मिल पाए और वंडे के जो खिलाडी प्रैक्टिस करना चाते हैं शायद वो भी प्रैक्टिस ना कर पाएं और ज़्यादा जानकारी के लिए स्पोर्स विद रविश को सब्स्राइब करें इस्ट्रग्राम आइडिये वहां पे भी आप हुझे फॉलोग कर सकते हैं